36 गड़ के रायगर जीले के सारंगड ब्लोक से बड़ी खबर निकल कर सामने आ रही है कोसीर से जुड़े हुए ग्राम पंचायत भांटा गाउं के सरपंच की करोना से मृत्ति हो गई बता दे कि बीते दिन ही उनका एंटिजेन टेस्ट हुआ था जिसमें वे करोना पोजिटिव पाए गई साथ ही उनकी माता तता भाई का भी टेस्ट रिपोर्ट पोजिटिव आई थी जिससे वे घर पर ही क्वारंटाइन रहकर अपना इलाज कराना चा रहे थे अचानक रातरी में उन्हें सांस नेने में भारी परिशानी हुई जिससे उन्हें प्राइविट वाहन की मदद से सारंगर इलाज के लिए ले जाया गया जहां उनकी मृत्य हो गई आसपास के लोगों ने बताया कि उन्हें चार-पांस दिनों से बुकार आ रहा था तथा सांस नेने में भी दिक्कते महसूस हो रही थी जिसे नजर अंदाज कर गाउं में ही इलाज करवाय जा रहा था वही प्रिशासनी कदिकारी वपरमुख लोगों की उपस्थित्वी में सुरक्षय व्यवस्था के साथ उनका अंतिम संसकार किया गया साथ ही संपर्क में रहे उनके भाई को 108 की मदद से इलाज के लिए सारंगड सीपी एम कॉलेज भेजा गया है बता दे कि कोसीर शेत्र में करोना से पहला मोत का बड़ा मामला सामने आया है जिससे भाटा गाउं कोसीर सहीत आसपास के सभी गाउं में संसेनी फैल गई है रायगड सारंगड से शामकुमार पतेल की रिपोर ऐसे ही लेटेस को बरेपाने के लिए बेल आइकन को फ्लिक करें हमारी चैनल को लाइफ, शेर और सब्सक्राइब करें जब्सक्राइब करें